नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है NDC निःशुल्क क्लासेस में। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और काफ़ी बड़े-बड़े गैप्स आ रहे हैं, चार दिन क्लास होती है, फिर पाँच छः दिन नहीं हो पाती, समस्याएं आती रहती है, एक खत्म हो तो दूसरी आती है। लेकिन इस बार पूर्व तैयारी थी, इस कारण से आप लोगों को इतनी असुविधा नहीं हुई होगी, क्योंकि सौ से ज़्यादा क्लासेज मेरी पहले रिकॉर्ड खाली समय में करके रखी हुई है कि आप अपनी कंटिन्यूटी वहां से जारी रख सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि वैकेंसी का वेट ना करें, तैयारी पहले रखें। एंड टाइम पर ऐसी समस्याएं आ जाती है। आज भी एक मैसेज पड़ा, सर सिस्टर की शादी थी, चूंकि शादियों का सीजन ही था, नेट की अच्छी तैयारी थी, लेकिन अब आज देखते हैं तो नेट में पिछले पाँच सात दिनों से थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हुआ, क्या करें, पेपर देने जाएं या ना जाएं? पेपर देना चाहिए, अगर मान लो हो नहीं हो वो एक छोड़ो, पेपर देना चाहिए। इसकी क्या गारंटी है कि आप अगली बार दोगे और सिलेक्शन हो ही जाएगा? तो इसलिए इस बार दो, हो सकता है इस बार ही हो जाए, नहीं होगा तो कुछ सीखोगे, ये चीज है। खैर, अपना टॉपिक है क्रिया, शानदार टॉपिक। और हिन्दी व्याकरण की अगर मैं बात करूं तो वैसे तो अगर कोई टॉपिक अपने को आता है तो तो सारे अच्छे ही लगते हैं, लेकिन मेरा फेवरेट टॉपिक है क्रिया, क्योंकि स्टूडेंट्स इसको बोलते ही गलत हैं। क्रिया, क्रिया नहीं होती, क्रिया मरने के बाद होती है, वो फाइनल होती है, उसके बाद कुछ शेष नहीं रहता। ये क्रिया होती है। क्या होती है? क्रिया। तो क्रिया देखेंगे हम, क्रिया क्या कहती है कि जिन शब्दों से किसी कार्य का होना या करना पाया जाता है, दो शब्द बोले मैंने, किसी कार्य का करना, या तो हम काम करते हैं, मैं पढ़ा रहा हूं, आप पढ़ रहे हो, कोई खाना बना रहा है, किसी ने अभी मोबाइल को सामने रख रख रखा है, क्लास देख रहे हैं और रोटियां बना रहे हैं, तो ये सब के चलता रहता है। तो एक तो कार्य करते हैं और एक होता है। होता कैसे? आ, मेरा सरदर्द हो रहा है, बारिश हो रही है, काम करना या होना, दोनों ही कंडीशन अगर कहीं होती है तो इसका मतलब वहां क्रिया है। जिन शब्दों से किसी कार्य का करना या होना अथवा किसी घटना के घटित होने का पता चलता है, वहां क्रिया होती है। और क्रिया का मूल संस्कृत का धातु होता है, बिल्कुल। और धातु की पहचान कैसे करते हैं? धातु की पहचान हम तू सर्वनाम के साथ कर सकते हैं। जैसे हम कर सकते हैं तू लिख, तू लिख, ठीक है, तू पढ़, तू कर, है ना, ये, ये धातु हैं। ये क्या है? धातु। जैसे ही इनमें ना जुड़ेगा ये क्रिया का रूप धारण कर लेंगे, लिखना, पढ़ना, करना, इस तरह से। तो संस्कृत में पठ होता है, हिंदी में थोड़ा रूप बदला, पढ़ हुआ और पढ़ से हमने बना लिया पढ़ना। इनकी पहचान धातु के अंत में ना जोड़ने से हो जाती है, यानी जब किसी धातु के पीछे ना जुड़ता है तो वो क्रिया में बदल जाता है। अतः क्रियाएं वाक्य को पूर्ण करने के कारण वाक्य का विधेय अंग कहलाती है। और मैं यहां पर एक शब्द और लिख दूंगा, वो भी आपके अगर मान लो पेपर में थ्योरिकल प्रश्न आते हैं वहां बड़ा काम आएगा। महत्वपूर्ण अंग या फिर प्रधान अंग होती है। क्रिया के बिना किसी वाक्य की कल्पना की ही नहीं जा सकती। क्रिया हर वाक्य में होगी, तो आप इस चीज को मान के चलें कि क्रिया के बिना वाक्य नहीं हो सकता। वाक्य में जब हम उद्देश्य और विधेय दो पढ़ते हैं तो किसी वाक्य में उद्देश्य हो या ना हो, विधेय होना जरूरी है। और विधेय में भी क्रिया का होना अत्यावश्यक है, बिना क्रिया वाक्य नहीं बनता। क्रिया वाक्य का अनिवार्य अंग है। तो देखिए, क्रिया वाक्य का विधेय अंग है, क्रिया वाक्य का महत्वपूर्ण अंग है, क्रिया वाक्य का प्रधान अंग है और क्रिया वाक्य का अनिवार्य अंग है। आइए अब बात करते हैं धातु। क्रिया के मूल अंगों को धातु कहते हैं। जो क्रिया का जो मूल अंग होता है उसे धातु कहते हैं। और धातुओं की पहचान के लिए हम धातु से पूर्व तू लगाकर चेक कर सकते हैं कि भाई कहां धातु है या नहीं। जैसे जिसके आगे तू सेट बैठ गया ना, वो धातु ही है। तू पढ़, तू लिख, तू हंस, तू खेल, तू सुन, तू दौड़, तू गा, तू चल, तू पढ़, तू, है ना, ये सारे क्या है, धातु होते हैं। इनमें ना लगा दो तो बन जाती है क्रियाएं। लेकिन अगर हम उससे पहले भी थोड़ा सा और जान लें कि धातु कितने प्रकार की होती है और धातु किस किस तरह से पेपर में आ सकती है। ठीक है, आज तक देखो एक समय ये भी था कि सिर्फ सकर्मक अकर्मक पूछते थे या क्रिया के भेद पूछते थे, कई बार रिपीट होता था। जैसे जैसे समय बदल रहा है, और मैं जहां तक समझता हूं व्यक्तिगत रूप से पिछले पांच सालों में आ, मतलब जो हमने देखने को मिली कि भाई थोड़ा सा नकल वाला जो सिस्टम देखने को मिला, आरपीएससी में कभी सदस्य बदले, कभी विरोध हुआ, जो भी एक चला था क्रियाकलाप, उससे एक चीज देखने को आती है कि वैकेंसी जब भी आओ पेपर का स्तर अच्छा होगा, पेपर का स्तर अच्छा होगा, पेपर का पैटर्न चेंज होगा, इस बात को दिमाग में बिठा ले। तो थोड़ा सा आप अपनी गहरा तैयारी को अभी तो डीपली तैयारी करें, और जब वैकेंसी आउट हो जाती है उसके बाद आप जो हैं अपना जो जितना पढ़ रखा है उसी को रिवीजन करें, फिर आप डीप ना जाएं, दोनों सिचुएशन ध्यान रखें। तो हम धातु पांच तरह के धातु पढ़ते हैं क्रिया में। कितने धातु पढ़ते हैं? पांच तरह के धातु पढ़ते हैं। सबसे पहला होता है सामान्य धातु। आराम से रिलैक्स होकर देखते जाओ, और नोट्स आप तक पहुंचाए हुए हैं हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन के माध्यम से, तो आप तो देखते जाओ। सामान्य धातु जिसमें ना प्रत्यय लगाकर बनाए गए शब्द हों, मतलब सामान्य जो सीधा सीधा धातु होता है उसके पीछे अगर ना लगा देंगे तो क्रिया बन जाएगी, तो वो सामान्य धातु होते हैं कि उनके पीछे ना लगते क्रिया बन जाती है। सो ना पढ़ ना उठ ना जाग ना, ये सामान्य धातु होती है, समझ गए। तो ये बहुत इजी काम था। व्युत्पन्न धातु, व्युत्पन्न धातु क्या है देखते हैं। वी धन उत्पन्न हम पढ़ते हैं, इसमें वी उपसर्ग है, फिर उत है, उद है, है ना। अगर इसको संधि के हिसाब से तोड़े तो कैसे टूटेगा, देखो ये संधि के हिसाब से टूटेगा, वी धन उद धन पन्न। अब किसी के दिमाग में ये आया होगा कि सर यहाँ उत होगा, यहाँ उत नहीं होगा, यहाँ उद ही होगा। उत भी होता है वो अलग सिचुएशन है। ये एक नियम होता है जिसके अकॉर्डिंग ये होता है कि अगर मतलब प्लस के बाद क ख त थ प फ ये आ जाए तो जो मतलब यूँ मान लो जैसे उत्पन्न शब्द है, मतलब अगर त के बाद क ख प फ त थ से कोई तो त टूटते समय द में चला जाएगा। तो ये नियम है, जब संधि करेंगे तब आपको सिखाएँगे। तो व्युत्पन्न धातु किसे कहते हैं देखते हैं। जो धातु सामान्य धातु में प्रत्यय लगाकर, जो सामान्य धातु आप समझ गए, लिख पढ़ खेल ये सारे सामान्य धातु है, इनके पीछे प्रत्यय लगाकर या फिर अन्य किसी तरह से बनती है, ना नहीं लगता है, या तो प्रत्यय लगेगा या अन्य किसी तरह से बनेगी। तो अब बात करो, करोगे कि सर हम अगर मान लो सीखना चाहें कि जो है व्युत्पन्न धातु किस प्रकार की होती है, आपने यहाँ दे नहीं रखा, तो देख मैं आपको बताता हूँ। जैसे इसमें ये भी आ जाएगी, जैसे ये पी प्लस ना पीना, तो सर ये तो आ, सामान्य धातु की बिल्कुल हो गई। तो सर व्युत्पन्न धातु कैसे हुई, हमें तो वो समझना है, आप क्या बता रहे हो, आप तो सामान्य धातु बता, बिल्कुल। अब देखिए कहाँ लिखूं मैं, इसको साफ करता हूं थोड़ा सा। चलिए यहां से आप समझ जाओगे। जैसे यहां से कुछ उठाते हैं अपन, ये आ, पीना ही उठाते हैं, चलो ठीक है, ये सोना उठाते हैं, ये लो देखो, सो में लगा ना तो बना सोना, तो ये तो है साधारण धातु। अब देखो व्युत्पन्न धातु कैसे बनती है, सोना सुलाना। अब ये क्या हो गई, ये व्युत्पन्न धातु से निर्मित शब्द हो गया। जैसे पीना सामान्य धातु था, लेकिन हमने बनाया पिलाना या फिर पिलवाना। क्या बनाया, पिलवाना। तो ये प्रत्यय लग रहे हैं अब यहां पर, और ये क्या जा रही है, ये व्युत्पन्न धातु वाले शब्द है। तो सर कोई और बताओ, जैसे उड़ना, उड़ना होता है क्या सर? हाँ बिल्कुल होता तो है, सुना तो है। और हमने बना लिया उड़ाना, और क्या बनाएँगे, उड़वाना। अब आपको कहो सर इसका मतलब सर कोई शॉर्ट तरीके से आप मुझे बता सकते हो सर व्युत्पन्न धातु वाले शब्द कहां मिलेंगे? मैं बिल्कुल बता सकता हूं, ये लीजिए। प्रेरणार्थक क्रिया में जो क्रियाएं आती है वो सारी व्युत्पन्न धातु से निर्मित क्रियाएं ही आती है। यानी ये जो शब्द बन रहे हैं, पिलाना, पिलवाना, उठाना, उठवाना, खिलाना, खिलवाना, सुलाना, सुलवाना, ये सारी जो क्रियाएं हैं ये प्रथम प्रेरणार्थक होती है, द्वितीय प्रेरणार्थक होती है। तो व्युत्पन्न धातु मोस्टली आपको प्रेरणार्थक क्रिया में देखने को मिलता है। तो देखो ये चीज कोई किताबों में थोड़ी लिखी हुई, ये चीज पढ़ करत करत अभ्यास जड़मति हो तो सुजान, पढ़ते पढ़ते सीख सकते हैं। बाकी नियमितता बहुत जरूरी होती है। अगर आज आप लोगों ने एक Telegram पर मैंने एक, मैं आजकल कई बार क्या होता है कि निराशा और हताशा, आलस्य और एक सुस्ती, बेचैनी, ये चीजें हमें भी घेर लेती है। तब या तो होता है कि बस नेगेटिविटी में डूबते जाओ डूबते जाओ, या फिर होता है कि कुछ सॉल्यूशन ढूंढें और कुछ चिंतन करें। और चिंतन हमेशा लाभदायक होता है, लाभकारी होता है, और चिंता हमेशा विनाशकारी होती है। तो वो सारे चिंतन के नतीजे हैं कि निश्चित रूप से आपको जीवन में संकल्प करना चाहिए कि आज मैं अभी से एक संकल्प कर रहा हूं, कोई नया साल आ रहा है, नए साल को दिसंबर एंजॉय करके नए साल से करेंगे कि भाई मैं ये काम करूंगा, ये नहीं करूंगा, जब तक सिलेक्शन ना हो जाए। क्यों मैंने किसी मतलब देखो मैं अपना ही बता दूं, 2016 में मैंने छोटा सा ही संकल्प लिया था, ज़्यादा बड़ा नहीं था, मोबाइल यूज ना करने का। मैंने क्या यूज संकल्प लिया, मोबाइल शाम को 7 से 8 एक घंटे ही देखता, पूरे दिन साइलेंट रखता ताकि किसी का कॉल मैसेज आता है तो वो देखना है, है ना। जैसे आज सिस्टम है कि भाई मोबाइल क्लास लेनी है तो आपको मोबाइल देखना पड़ेगा, तो ये होना चाहिए कि भाई क्लास लेनी है, मैं 9 बजे जाके ये क्लास देखूं, कोई और टीचर की क्लास देख रहे हो या मैडम की क्लास देख रहे हो, ऋचा मैडम 3 बजे, तो वो देख लूंगा, अगर आई तो ठीक है, अदरवाइज बंद करके मैं अपना पढ़ाई में लग जाऊंगा। तो उस वक्त मेरा संकल्प यह था कि मोबाइल 7 से 8 एक घंटे ही देखना है, उसमें कोई पूरे दिन कॉल आए तो देख, जरूरी होता उसके करता, सारों को नहीं करता था, समझ गए बात आप। और मेरा संकल्प यह था, Facebook मैंने 1 साल तक नहीं चलाई थी। अब आपको सर ये कोई बड़ी बात थोड़ी, बड़ी बात होती है जो एडिक्ट हो जाते हैं, आप समझ रहे हो। जैसे एक वो फ्री फायर गेम आया था, एक वो दो, ये गेम्स चलते हैं आजकल, बच्चों को मतलब दिमाग खराब कर देते हैं, है ना। तो ये जो गेम क्या करते हैं बच्चों हाईजैक कर लेते हैं एक तरह माइंड पूरा। तो Facebook जो डेली यूजर है, बैठे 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 मतलब उसकी एक आदत लग, लत लग जाती है। आदत तो अच्छी होती है, लत बुरी होती है। तो लत लग गई, लग गई कि हाँ दिन भर पोस्ट करना और आ, फालतू बकवासबाजी पे हजारों लाइक भी आ जाते हैं, अच्छी बातों पे लाइक कम आता है, ये भी नोट कर लेना। लाइक कम आ रहे हैं इसका मतलब आप सही ट्रैक पे हो, <laughs> लाइक ज्यादा आ रहे हैं इसका मतलब आप बर्बादी के कगार पे हो। तो Facebook मैंने पूरे एक साल नहीं चलाई थी। और यह था कि सिलेक्शन होने के बाद पहली पोस्ट जो डालूंगा वो यही डालूंगा कि आज भगवान गणेश, माता करणी या बजरंगबली की कृपा से फलाने फलानी रैंक से मेरा सिलेक्शन जो है सेकंड ग्रेड हिंदी में हो गया। और वो प्रण प्रण पूरा करना बड़ी मुश्किल होता है। एक साल बहुत होता है, तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, लेकिन पूरा होता है ना, मजा आ जाता है। ठीक वैसे ही आप अपना संकल्प लो। जैसे मैंने सुना था, गंगानगर हनुमानगढ़ साइड सुना था एक बार, कोई आर एस कैंडिडेट हैं, उन्होंने था कि अगर मैं चार घंटे नहीं पढ़ूँगी, लेडीज थी, सुना था, देखो सुनी हुई कथा है कि उनका ये प्रण था कि अगर मैं चार घंटे डेली नहीं पढ़ूँगी तो मैं खाना नहीं खाऊँगी, तो अगर आज मैं पढ़ नहीं पाई तो आज मुझे खाना भी नहीं खाना है। ये प्रण उन्होंने पता नहीं कितने समय तक चलाया और वो शायद अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल भी रही है। तो कुल मिला के संकल्प जीवन में कोई ना कोई होना चाहिए। ऐसे मतलब उत्साह में और वो कहता है ना कि जोश में आके नहीं लो, होश में लो, सोचो, विचारो, चिंतन करो, फिर एक कि मैं भाई, अच्छा ऐसा नहीं होता कि मैं आज के बाद दूध नहीं पीऊँगा, चाय नहीं पीऊँगा। अरे वो चाय ने दूध ने तेरा क्या बिगाड़ा है? म-, मतलब संकल्प लेना तो ऐसा लोग, सबसे बड़ी कमजोरी क्या है, पूरे चौबीस घंटे में सर्वाधिक समय आपका कौन खा रहा है, वही संकल्प लेना है, उसी को छोड़ना है। मेरा तो Facebook खा रही थी उस वक्त, तो मैंने छोड़ दिया, है ना, सक्सेस हो गया, जिंदगी बन गई, लाइफ बन जाती है यार। इस चीज को भी सोचना पड़ेगा। चलिए, व्युत्पन्न धातु, जो धातु सामान्य धातु में प्रत्यय लगाकर ये व्युत्पन्न धातु थी। अब आती है नाम धातु। नाम धातु का मतलब होता है नामिक क्रियाएँ। नामिक क्रिया या नाम धातु क्रिया मतलब है, नाम का मतलब वे क्रियाएँ जो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से बनती है, वो नाम धातु होती है। जैसे मैं यहाँ पर लिखूं, जैसे आप देखो नाम धातु, हालाँकि हम इसके आगे चर्चा करेंगे फिर भी बता देता हूँ। जैसे संज्ञा है शर्म, ये शर्म में भाववाचक संज्ञा है, तो हमने इसमें प्रत्यय लगाया और क्या बना लिया, शर्माना, तो ये संज्ञा से बन गई। अपना सर्वनाम है और अपना से हमने क्या बना लिया, अपनाना, तो ये सर्वनाम से बन गई। और गर्म ये विशेषण है, है ना, कोई चीज गर्म है, और इससे हमने बना लिया गरमाना, लंगड़ा से लंगड़ाना, है ना। तो ये जो है ये नाम धातु संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से बनती है, ठीक है। अच्छा ये लिखी हुई पड़ी देखो, संज्ञा से बनती है, लालच से ललचाना, शर्म से शर्माना, हाथ से हथियाना, लाज से लजाना। तो ये सारी नाम धातु क्रियाएँ कहलाती है। वे क्रियाएँ जो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से निर्मित होती है, वे सारी की सारी क्या कहलाती हैं, नाम धातु क्रियाएँ कहलाती हैं। सर्वनाम से आप से, ये क्या हो गया, अपना नहीं, आप से, आप नहीं है ये, अपना, अपना से क्या हो जाएगा, अपनाना। समझ गए बात आप। इसी तरह से विशेषण, जैसे चिकना विशेषण होता है, तो चिकना से चिकनाना, सर ऐसा कोई विशेषण थोड़ी बनता है। देखो हमारे नहीं सुने हुए शब्द डेली यूज में नहीं आते हैं, लेकिन ऐसे शब्द होते हैं। साठ ये विशेषण है संख्यावाचक, और संख्या में भी कौन सा निश्चित संख्यावाचक, तो साठ से सटियाना, गर्म से गरमाना, लंगड़ा से लंगड़ाना, झूठ से झुटलाना, ये सारी क्रियाएँ जो होती है नामिक या नाम धातु क्रियाएँ कहलाती है। ये तीसरा धातु था।
अब बात करते हैं समिश्र धातु की। किसकी बात करते हैं? समिश्र धातु, यानी संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण के पश्चात करना या होना प्रत्यय लगता है, यानी इन दो में से प्रत्यय आपको देखने को मिलेगा। वो सारी समिश्र धातु क्रियाएं होती है। जैसे आ, मतलब कई बार है कि अरे लड़के ने तो मेरा नाम कर दिया। अब इसमें हम सोचते हैं कि लड़के ने मेरा नाम कर दिया तो इसमें क्रिया क्या होगी? तो हम कहते हैं कि भाई नाम कर दिया, इसमें कर दिया क्रिया है और नाम कर्म हो गया। नहीं, ऐसा नहीं होता। वे शब्द जो हमें क्रिया के रूप में प्रयोग में तो लेना है, लेकिन हम प्रयोग में ले नहीं पाते हैं, उनके आगे ना नहीं लगता है, उनके आगे करना या होना लग जाता है मोस्टली। तो ये अपने हमें नाम करना। अब जैसे हत्या है, है ना, तो किसी ने किसी की हत्या कर दी, तो हत्या ही ऐसा तो नहीं बोल सकता है, मतलब हत्या करना तो इसके साथ करना या होना जब तक नहीं लगाएँगे ना तब तक ये क्रिया बनेगी नहीं। तो हत्या करना अपने आप में पूरी क्रिया है। ऐसी नाम हो गया या नाम होना, हत्या होना, समझ गए, ठीक है। अब मार खाना, तो सर मार से तो देखो वह आ, उस लड़के को मार रहा है, तो इसमें तो ठीक है मार रहा है, ये मारना क्रिया इसके साथ रहा दे दी, लेकिन मान लो कोई मार खाकर आया है तो वो ऐसा क्या बोलेंगे वो मारा मारा आया है या वो मारा आया है, नहीं, वो मार खाकर, तब यहाँ पे हमें इसके साथ क्या लगाना पड़ेगा, खाना, मार खाना। वो उसने तो आपने पता है रिश्वत, जो रिश्वत खा ली, वो तो रिश्वत खाते हैं, इस तरह से बोलते हैं, है ना। हवा खाना, मैं हवा खा के आ रहा हूं। अब क्या कभी जिंदगी में किसी ने हवा खाई है? नहीं, लेकिन हवा को हम क्रिया बना नहीं सकते, इसीलिए हमें हवा खाना। अब जैसे देना भी लगाना पड़ता है कई जगह, जैसे दर्शन, आज तो भगवान ने दर्शन है, दर्शन है, दर्शन दिए हैं, समझ गए बात आप। कष्ट देना, धन्यवाद देना, इस प्रकार से देना होता है। इसी तरह से जाना, भाग जाना, खा जाना, पी जाना, सो जाना, तो सर ये तो बन जाता है ना, पी खा, तो सर इनके आगे जाना क्यों लगा, ये बताता हूं। ये क्या होता है, एक आपको बताऊं, एक ये सारी चीजें बता देता हूं, सारी तो नहीं बताऊंगा क्योंकि ये कुछ ऊपर वाली है। आप एक क्रिया पढ़ोगे, आगे हम पढ़ेंगे, रंजक क्रिया है। कौन सी क्रिया होती है? रंजक। उसमें मोस्टली ये जाना और देना, ये दो क्रियाएं आपको ये एक तरह से क्रिया के रूप में आती है ना, देना, उसने पेन दिया तो देना और जाना, मोस्टली ये जाना, देना और एक लेना, ये तीन क्रियाएँ मोस्टली जब किसी क्रिया के साथ में सहायक रूप में आती है तो वो रंजक रूप में होती है। तो आप टेंशन मत लो, अभी तो क्रिया शुरू ही नहीं हुई है, अभी तक हम धातु पे बात कर रहे हैं, ठीक है। हम पूरा अच्छे तीन क्लास दूँगा क्रिया की और फिर टेस्ट होगा, तो आपको तीन क्लास में क्रिया आपके उंगलियों पे होगी। तो ये रंजक क्रिया जब पढ़ेंगे तब ये सारी चीज आपको समझ आएगी कि भाई वह पानी पी रहा है, ये इस तरह से वाक्य हो सकता था। या उसने, है ना, पानी पिया, ये हो सकता था। फिर आखिर इस वाक्य की जरूरत कहां पड़ी कि वह वह पानी पी गया, इस गया लगाने की जरूरत कहां पड़ी? भाई जाना का रूप भी तो गया होता है, इसकी जरूरत कहां पड़ी? ये प्रभाव में वृद्धि करने के लिए रंजक क्रियाओं का प्रयोग किया जाता है, जिसे हम आगे पढ़ेंगे। अब आइए अनुकरणात्मक धातु। पांचवी धातु जो होती है वो होती है अनुकरणात्मक। अनुकरणात्मक बड़ी इजी होती है, एक क्रिया का अनुकरण होता है। जैसे भिन्न भिन्न भिनाना, हिन हिन हिनाना, खट खट खटखटाना, फड़ फड़ फड़फड़ाना, है ना। हम ये क्रियाएं हम लोग इतने टैलेंटेड है, बनाते रहते हैं। आज तो मेरा हाथ सन सना सनसना रहा सनसना रहा है, बाहर से कोई चकचकाने की आवाज आ रही है, टकटकाने की आवाज आ रही है, हम खुद ही बना लेते हैं, चाहे बनो नहीं बनो, ठीक है। तो ये होते हैं पांच धातु। इस तरह से हमें क्रिया अलग अलग रूप में मिलती है, ठीक है। क्रिया के भेद, क्रिया के निम्न आधार पर तीन भेद हम पढ़ते हैं। ध्यान रखना, क्रिया हम तीन प्रकार से क्रिया पढ़ते हैं, एक कर्म के आधार पर, एक काल के आधार पर और एक प्रयोग के आधार पर। तीन प्रकार से हम क्रिया को पढ़ते हैं। मोस्टली काल के आधार पर इसलिए नहीं पढ़ते क्योंकि जब हम काल पढ़ते हैं तब वो क्रियाएं उसी में समाहित हो जाती है, इसलिए हम काल के आधार पर कभी देखते नहीं है। प्रयोग या रचना के आधार पर हम क्रिया पढ़ेंगे। लेकिन आज का पूरा टाइम हमारा जाएगा अकर्मक और सकर्मक को पहचानने में। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं, हम जानते हैं, एक अकर्मक क्रिया और एक सकर्मक क्रिया, है ना। एक अकर्मक क्रिया और एक सकर्मक क्रिया। अकर्मक जिसमें कर्म नहीं होता और सकर्मक जो कर्म के साथ होती है। तो हम अगर बात करें, मान लो आपके सामने कोई एक वाक्य आ गया, आपके सामने कोई वाक्य आ गया कि मेले में मेले में खिलौने देखकर बच्चों का जी ललचाया, है ना। ये एक वाक्य मिला आपको, क्या मिला? मेले में खिलौने देखकर बच्चों का जी ललचाया। और आपसे पूछा कि अकर्मक है या सकर्मक क्रिया है। अब जैसा कि हमेशा होता है वैसा ही होगा, आधे बोलेंगे अकर्मक और आधे बोलेंगे सकर्मक। अब यकीन नहीं है तो ऊपर से जो comment आ रहे हैं वो आप देख सकते हैं। क्लास तो माना कि लाइव प्रीमियर है, है ना, लेकिन आप देख सकते हैं कि कुछ अकर्मक और कुछ सकर्मक बता रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं, सर आप बताओ इसमें होगा क्या, तो इसमें कौन सी क्रिया होगी वो चलो मैं बता देता हूं, दिमाग में क्यूरियोसिटी बनी रहे। इसमें अकर्मक क्रिया अकर्मक क्रिया नहीं होगी। <laughs> है ना, कुछ सोच रहे हैं हाँ अपनी सही होगी। इसमें सकर्मक क्रिया है। आ सॉरी, क्या बोला मैंने? हाँ, अभी मैं खुद ही वो मारवाड़ी में कहता है ना कि गणो होशियार बने, वही हालत मेरी हो जाती। हाँ, इसमें आप में से नब्बे परसेंट को इसमें सकर्मक क्रिया लगी होगी, लेकिन मैं बताऊँ इसमें क्रिया है अकर्मक, इसमें सकर्मक क्रिया नहीं होगी, इसमें क्रिया कौन सी है? अकर्मक। अब बात आती है कि सर ये अकर्मक कैसे हुई, तो बस यही था कि मुझे आपको उ-, अ, मतलब यही साबित करना था कि बहुत जने इसको गलत करेंगे, तो उसका सॉल्यूशन ही हमें निकालना है। तो इसमें से कितने जनों ने अकर्मक किए, कितने सकर्मक है, वो तो रिजल्ट आपके सामने है, है ना। और अब बात करते हैं अकर्मक। तो मैं आपको कुल मिला के एक वाक्य से समझा पा रहा हूं कि जैसे इस तरह से मान लो, जैसे, आ, उसका सिर खुजलाता है, ये वाक्य आ गया, पूछ लिया कि इसमें कौन सी क्रिया है, तो आप तो वही कहोगे ना, कौन सी क्रिया कहोगे, आधे अकर्मक और आधे सकर्मक। तो आपने क्या बताई सर इसमें, हाँ ये हो गई। खैर इसमें जो क्रिया है वो है अकर्मक, किस, ठीक है। अब जिन्होंने अकर्मक बताई है वो बिल्कुल सही है, सकर्मक बताई वो गलत है। सर कैसे होगी, तो उसकी चर्चा हम बाद में करेंगे। अब हम पहले बात करते हैं, कुल मिला के हमें बहुत से ऐसे वाक्य होंगे जहां ना तो ये पता चलेगा कि अकर्मक है या सकर्मक है। अगर अकर्मक है तो क्यों है, सकर्मक है तो क्यों है, ये पता नहीं चलेगा। तो आप अगर मान लो आ, सर हमारे क्रिया वाले तो सही, अक्सर हम बोलते हैं ना जब फ्रेंड्स चर्चा करते हैं, यार क्रिया तो मेरे हो जाती है सही, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, मेरे तो ये सही नहीं होता, वो हो जाती है सही, जरूरी थोड़ी है हर बार होगी। जिस दिन आपको सर्वाधिक जरूरत थी उस दिन वो गलत हो गया, प्रश्न तो मारे जाओगे ना। इस चीज को सोच के चलिए। मैं आपको एक ही फॉर्मूला देता हूं, जो पीछे मेरी क्लासेस देख चुके हैं उन क्लासेस के आधार पे आप इस फॉर्मूले को याद है, आप तीन स्टेप में पूरा फॉर्मूला करोगे और फॉर्मूला का जो है वो फॉर्मूला नंबर 231, फॉर्मूला नंबर क्या है 231, ये मेरा फॉर्मूला नंबर है 231 बटा क्रिया। तो अब कैसे आपको किसी भी प्रकार का वाक्य आ जाए, आपको किसी, मैं एक वाक्य लिखता हूं यहां, ठीक है, विकास पान खाता है, लिख दिया। मैं दूसरा वाक्य लिखता हूं, धीरज बाहर टहल। मुझे पता है आप लोग फटाफट इसके उत्तर बताने शुरू कर दोगे, मैं जानता हूं, लेकिन कोई बात नहीं। धीरज बाहर टहल रहा है, सुनील अब तक सो गया होगा। पानी में पानी में मेढक उछल रहे हैं। और लास्ट एक और लिख लेते हैं, आकाश में पक्षी चहचहा रहे हैं। हमने पांच सात सरल वाक्य लिख लिए, ठीक है। अब हम यहां पे सबसे पहले एक फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूला क्या है? आप ये सरल वाक्य देखकर आप लोगों ने उत्तर दे दिए होंगे कि भाई इसमें ये क्रिया, इसमें ये क्रिया, लेकिन फिर भी मैं आपसे यही कहूंगा कि आप जल्दबाजी न करें, सरल से सरल वाक्यों आप अपना नियम अपनाएं। वाक्य में सबसे पहले आपको वाक्य की क्रिया ढूंढनी है। तो सर हमने क्रिया ही तो ढूंढनी है, नहीं, वो ऐसे कर्म के आधार पर क्रिया नहीं, सबसे पहले वाक्य में आपको क्रिया ढूंढनी है। तो इस वाक्य में जैसे हमने क्रिया देखी तो इस वाक्य में क्रिया क्या है? खाता है। क्या क्रिया है? खाता है। तो कुल मिला के हमें क्रिया मिल गई खाता है। मैं यहां एक बार लिख रहा हूं, तो हमें क्रिया मिल गई खाता है। अब हमें दूसरे नंबर काम यह करना है कि क्रिया को, क्रिया को करने वाला, देखो मैं यहां पे कर, कर्ता भी लिख सकता था, लेकिन मैं कर्ता इसलिए नहीं लिखता हूं यहां पर, हालांकि क्रिया को करने वाला कर्ता ही होता है, इसलिए नहीं लिखता हूं क्योंकि लोगों के माइंड सेट है कि कर्ता वाक्य में आगे होता है, वो आगे वाला शब्द ही उठा लेते हैं सीधा। नहीं, आपको यह देखना है कि भाई ये खाता है ना, खाने का काम कौन कर रहा है, आपको उसी तरीके से चलना है। तो ये हो गया दूसरा स्टेप। तीसरा स्टेप हो गया बीच में दोनों के क्या लगा दो, क्या, ठीक है। तो हमें क्रिया मिल गई खाता है, और खाने का काम कौन कर रहा है, तो हमें मिल गया विकास, तो हमने लिख दिया विकास, ठीक है। और दोनों के बीच में लगा दिया हमने क्या, फिर एक प्रश्न का निर्माण हो गया, और प्रश्न क्या बना, विकास क्या खाता है, प्रश्न बन गया। अगर वाक्य में उत्तर आ जाए तो समझ जाओ कि इसमें कौन सी क्रिया है। अगर वाक्य में उत्तर आ जाए तो उत्तर आया वाक्य, वाक्य में पान, विकास क्या खाता है, पान, तो समझ जाओ कि हाँ ये सकर्मक क्रिया है। लेकिन नहीं, अगर आपका उत्तर आ भी जाए तो भी एक स्टेप और कर लेना, टू स्टेप वेरिफिकेशन। आप कई बार मोबाइल वोबाइल जो होते हैं ना, कई बार मोबाइल वगैरह जो होते हैं तो कोई आईडी पासवर्ड भूल जाते हो तो पासवर्ड रीसेट करते हो तो कहते हैं ना कि भाई आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन कंप्लीट करना होगा। तो यहां पर भी आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन कंप्लीट करना होगा, तब जाके आप फाइनल क्रिया समझ पाओ। तो जैसे ही आपका उत्तर आ जाए कि भाई हमने प्रश्न बनाया विकास क्या खाता है, उत्तर आया पान, तो अब आप पान के साथ यानी जो उत्तर आए उसके साथ को लगाकर चेक करो कि अगर को लगने के साथ सेट बैठ रहा है, यानी को उस उत्तर के साथ सेट बैठ रहा है, तब तो हमारा उत्तर सही था। अगर को उस उत्तर के साथ सेट नहीं बैठे तो आपका प्रश्न ही गलत बन गया। चलिए देखते हैं। तो विकास क्या खाता है? विकास खाता है पान। विकास क्या खाता है? पान। विकास पान को खाता है। सेट बैठ गया। इसका मतलब इसमें क्रिया कौन सी थी भाई? इसमें सकर्मक क्रिया थी। ठीक है, अगला, धीरज बाहर टहल रहा है। अब कुछ लोग क्या करते हैं, जबरदस्ती करते हैं, धीरज कहाँ टहल रहा है, धीरज बाहर टहल रहा है। अब खुद ने उल्टा, मैंने कहा ही नहीं कि कहाँ कहूं लगाओ, मैं तो कह रहा हूं सिर्फ आपको बीच में क्या लगाना है, क्या लगाना है, क्या लगाना है, क्या लगाना है, बस। तो धीरज बाहर टहल रहा है तो वाक्य में क्रिया क्या है? टहल रहा है। टहलने का काम कौन कर रहा है? धीरज कर रहा है। बीच में लगा दो क्या, तो प्रश्न क्या बना? धीरज क्या टहल रहा है? उत्तर नहीं आया। उत्तर नहीं आया तो बात सीधी कंप्लीट है। इसमें क्रिया कौन सी है? अकर्मक है। सुनील अब तक सो गया होगा। सुनील अब तक सो गया होगा। क्रिया क्या है? सो गया होगा। सोने का काम कौन कर रहा था? सुनील। तो सुनील क्या सो गया होगा? उत्तर नहीं आया। सुनील क्या सो गया होगा? अब कोई ज्ञान लगा ले सुनील कब तक सो गया होगा, सुनील कब सो गया होगा, ऐसे नहीं, सिर्फ क्या लगाना है। तो सुनील कब सो गया होगा? उत्तर आया नहीं। इसका मतलब इसमें भी क्रिया कौन सी है? अकर्मक है। अब बात करते हैं अपन पानी में, पानी में मेंढक उछल रहे हैं। अब मेरे बड़े प्यारे प्यारे स्टूडेंट क्या करते हैं, पानी में क्या उछल रहे हैं? उत्तर आ गया मेंढक। एक पॉइंट छियासठ नहीं, दो पॉइंट छियासठ उछल जाएँगे, दो नंबर तो जाएँगे ही जाएँगे, पॉइंट छियासठ और उछाल देंगे। और आप देखो जब गलत प्रश्न बनाते हो ना, उत्तर फट से आता है बाहर। पानी में क्या उछल रहे हैं? पानी में मेंढक उछल रहे हैं, उत्तर आ गया ना तुरंत। यही गलती हो गई। स्टेप बाय स्टेप चलना है। क्रिया क्या है? उछल रहे, और उछलने का काम कौन कर रहे हैं? मेंढक। तो मेंढक और उछल रहे हैं के बीच में क्या लगा दो, प्रश्न बनेगा मेंढक क्या उछल रहे हैं, और उत्तर नहीं आएगा। क्रिया कौन सी है? इसमें भी अकर्मक है। आप एक चीज समझना, जिसने यह प्रश्न बनाया पानी में क्या उछल रहे हैं, उत्तर आया मेंढक। मैंने क्या कहा, अगला स्टेप वेरिफिकेशन क्या है कि पानी में क्या उछल रहे हैं, उत्तर आया मेंढक। मेंढक के साथ को लगा के चेक करो, पानी में मेंढक को उछल रहे हैं, सेट नहीं बैठा ना। सेट क्यों नहीं बैठा? क्योंकि साहब प्रश्न ही गलत बना लिया आपने। जब प्रश्न गलत बनाया तो उत्तर भी गलत आएगा। तो इसलिए कहता हूं कि उत्तर आने के बाद एक बार को लगाकर चेक कर लो कि आपने प्रश्न सही बनाया था कि नहीं बनाया था। तो इसका प्रश्न बनेगा मेंढक क्या उछल रहे हैं, उत्तर नहीं आएगा, अकर्मक क्रिया।
आकाश में पक्षी चहचहा रहे हैं, सेम वाक्य है। कुछ लोग कहेंगे आकाश में क्या चहचहा रहे हैं, आकाश में पक्षी चहचहा रहे हैं, गड़बड़ हो जाएगी। तो उत्तर आया पक्षी, तो पक्षी को चहचहा रहे हैं, सेट नहीं बैठा। क्यों? क्योंकि क्रिया है चहचहा रहे हैं। चहचहाने का काम कौन कर रहे हैं? बोला पक्षी। तो प्रश्न बनेगा पक्षी क्या चहचहा रहे हैं? उत्तर नहीं आया, और उत्तर नहीं आया तो कौन सी क्रिया है? अकर्मक। तो याद रखें, अकर्मक और सकर्मक को अगर ढूंढना हो तो नियम नंबर एक, सबसे पहले वाक्य में क्रिया ढूंढो, दूसरे नंबर क्रिया को करने वाले को खोजो, और तीसरे नंबर लगा दो क्या। समझ गए? तीसरा नंबर लगा दो क्या। सिंपल सी बात है, टेंशन खत्म। चलिए देखते हैं। तो अकर्मक क्रिया क्या थी? जिस क्रिया में का प्रभाव सीधे सीधे कर्ता पर पड़ता है, तो और जो क्रिया कर्म रही तो अकर्मक क्रिया कहलाती है। क्रिया का फल कर्ता पर न होकर कर्म पर पड़ता है। जब क्रिया का फल कर्ता पर न होकर कर्म पर पड़ता है तो सकर्मक होती है। ये परिभाषाएँ तो हम बहुत पढ़ के आ चुके हैं, हमें तो सर वाक्य आना चाहिए। चलिए पाँच वाक्य दे देता हूँ यहाँ पर, सब आप मैं जैसे जैसे बताता चाहूँ वैसे वैसे आप उतारते जाना, ठीक है। सबसे पहले आ, मैं बड़े प्रैक्टिस वाले वाक्य अच्छे देता हूँ। जंगल में लकड़ी कट रही है। दूसरा वाक्य, पैसा पानी की तरह बहाया गया। तीसरा, वह अपना सिर खुजलाता है, वह अपना सिर खुजलाता है। चौथा, उसका सिर खुजलाता है। और पांचवा है, ध्वज फहरा रहा है। ध्वज मंदिर पर ध्वजा लहरा रही है। ये पाँच वाक्य मैंने लिख दिए और आपको वही फॉर्मूला। सबसे पहले आपको वाक्य में ढूंढनी है क्रिया, ये एक। दूसरे नंबर पे आपको देखना है क्रिया को करने वाला, ये नियम नंबर दो। और तीसरे नंबर बीच में लगाना, बीच में लगाना है आपको क्या।
तो अब आप इतनी देर में तो आपने देख लिए होंगे। तो सबसे पहले चलो देखते हैं पांचों के पांचों किसके सही हुए हैं। जंगल में लकड़ी कट रही है, तो हमने देखा इसमें है कट रही है, ये हो गई क्रिया। अब जिस स्टूडेंट ने यूं बना लिया जंगल में क्या कट रही है, जंगल में लकड़ी कट रही है, उत्तर आ गया सर ये सकर्मक है, गलत। जंगल में क्या कट रही है, उत्तर आ गया लकड़ी, को लगा के चेक करो, जंगल में लकड़ी को कट रही है, सेट नहीं बैठा क्योंकि प्रश्न ही गलत बनाया। क्रिया क्या है, कट रही है, और कटने का काम कौन कर रही है, लकड़ी। अब दोनों के बीच में क्या लगाओ, लकड़ी क्या कट रही है, उत्तर नहीं आया, उत्तर नहीं आया तो अकर्मक हो गई। तो सर उत्तर ऐसे कैसे नहीं, अब जिन्होंने यूं बना लिया जंगल में क्या कट रही है, वो महानुभाव ध्यान देवें, आप ये, ये जंगल में से प्रश्न बना कैसे सकते हो, इसमें अधिकरण कारक है और हमने बात की है क्रिया को करने वाला, यानी वो कर्ता होता है, वो क्या होता है, कर्ता। तो आप अधिकरण को लेकर प्रश्न बना कैसे सकते हो, बनेगा भी तो नहीं ना, समझ रहे हो बात आप। चलिए, तो ये अकर्मक क्रिया है। आइए, पैसा पानी की तरह बहाया गया, अब इसको ध्यान से समझना, क्रिया क्या है, बहाया गया। अब देखिए बहाने का काम किसने किया, तो सर पानी ने नहीं, पानी की तरह, पैसा ने नहीं, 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 यानी कर्ता मौजूद ही नहीं है, क्रिया को करने वाला मौजूद ही नहीं है। अब क्या करेंगे सर, सिंपल सी बात, आपको क्रिया मिल गई, बोला हाँ सर। क्रिया को करने वाला मिला, बोला ना सर, कोई बात नहीं, नहीं मिला तो सीधा क्या लगा दो, क्या बहाया गया, उत्तर आया पैसा। को लगा के चेक करो, पैसे को बहाया गया, हाँ सेट बैठ रहा है, इसका मतलब बिल्कुल सही था। तो कुल मिला के आप समझे मैं क्या कहना चाह रहा हूं, अगर वाक्य में कर्ता मौजूद नहीं है, यानी क्रिया को करने वाला मौजूद नहीं है, तो भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपको अपना काम करना है, आप अगले स्टेप पे चले जाओ सीधा क्या, तो यहां पे कर्म होगा पैसा। आइए, वह अपना सिर खुजलाता है, मतलब राम है, सुरेश है, मोहन है, मैं हूं, अपना सिर, मेरा सिर खुजला रहा हूं, ठीक है। क्रिया क्या है, खुजलाना, और खुजलाने का काम कौन कर रहा है, वह। और वह क्या खुजला रहा है, सिर। वह क्या खुजलाता है, बोला सिर। को लगा के चेक करो, वह सिर को खुजलाता है। हाँ सर सेट बैठ गया, सेट बैठ गया, इसका मतलब इसमें सकर्मक क्रिया है। तो सर नीचे वाला सेम वाक्य है सर, उसका सिर खुजलाता है, उसका क्या खुजलाता है, उत्तर आएगा सिर। को लगा के चेक करना, उसका सिर को खुजलाता है, सेट नहीं बैठा, प्रश्न गलत बना लिया। देखिए यहां क्रिया तो सेम है खुजलाता, लेकिन खुजलाने का अब की बार काम कौन कर रहा है, सिर कर रहा है। तो सर ये उसका ना, अरे उसका तो सिर संबंध है। जैसे मुझे बताओ, राम का भाई दौड़ रहा है, मुझे बताओ कौन दौड़ रहा है? बोला सर भाई दौड़ रहा है, या राम दौड़ रहा है? बोला नहीं, ये राम का भाई दौड़ रहा है, तो राम से संबंध, ठीक है, मैं राम की जगह उस लिख लूं, उस का भाई दौड़ रहा है। अब कौन दौड़ रहा है? बोला सर भाई दौड़ रहा है। तो ये उसका क्या है? अच्छा ये तो मैंने गलत लगा दिया, उसका क्या है? ये उसका तो संबंध है, उसका तो भाई से संबंध। सेम ऐसे ही मान लो ये उसकी जगह हो सुरेश, तो सुरेश का सिर खुजला रहा है, तो सर आपने ऊपर वाले में कर दिया सर सेम क्रिया। देखो मैं बताता हूं, एक में यार सिर खुजला रहा है, सिर खुजला रहा है मतलब सिर में खुजली हो रही है, खा जावे है, माथे में खा जावे, समझ आई बात? सिर में खुजली हो रही है, अपने आप हो रही है, मैंने कहा ना करना या होना दोनों। और एक में खुजला रहा है, एक में हो रही है और एक में सिर खुजला रहा है। आज तो, आज तो पूरा बदन चरमरा रहा है, हैं? चरमरा रहा है, आज तो पूरा बदन खुजला रहा है, खुजला रहा है मतलब खा जा रही है, कहनो कहीं चाहो वो कि खा जा रही है, तो सिर खुजला रहा है। तो यहां प्रश्न बनेगा सिर क्या खुजलाता है, उत्तर नहीं आएगा, अकर्मक है। मंदिर पर ध्वजा लहरा रही है, क्रिया क्या है? अब जिसने यूं प्रश्न बना लिया मंदिर पर क्या लहरा रही है, उत्तर आएगा ध्वजा को लगा के चेक करो, मंदिर पर ध्वजा को लहरा रही है, सेट नहीं बैठा क्योंकि प्रश्न ही गलत बनाया था। क्रिया क्या है? लहरा रही है। लहराने का काम कौन कर रही है? बोला ध्वजा खुद कर रही है। भाई ध्वजा है, ध्वजा लहरा रही है, यानी अपने आप हो रहा है काम, ध्वजा अपने आप लहरा रही है। तो ध्वजा क्या लहरा रही है, उत्तर नहीं आया, तो कौन सी क्रिया हो गई? अकर्मक। सर जोरदार है, आनंद आ रहा है, बोला आ रहा है। तीन चार दिन मेरे तो क्या है कि है ना, देखो ऐसे देखो, सकारात्मकता और नकारात्मकता बहुत बड़ी चीज बताता हूं। एक, एक ही सेंटेंस सकारात्मक हो सकता है, एक ही सेंटेंस नकारात्मक हो सकता है। जैसे उसका सिर, सिर दोनों ही न-, सकर्मक अकर्मक हो सकता है। यार काम बहुत ज्यादा है, मैं तो अकेला हूं, अकेला क्या क्या करूं, अकेला क्या क्या करूं, अकेला क्या क्या करूं। एक तो ये होता है, मैं अपने पे बता रहा हूं। एक ये होता है यार मैं अकेला ही काफी हूं, दोनों जगह हूं मैं अकेला ही, लेकिन एक तो मैं इसको यूं लूं कि यार अकेला हूं, पार नहीं पड़ रही, ये, ये भी मुझे ही करना, ये भी मुझे ही करना। और एक यूं हो कि छोड़ यार अपने तो अकेले ही काफी हैं, अपने खुद कर लेंगे सारा। सेम, यानी मन के हारे हार, मन के जीते जीत, सेम सिचुएशन है। अगर मैं मन से ही सोच लेता हूं कि मैं अकेला कर लूंगा तो मैं कर लूंगा, और मैंने सोच लिया यार अकेले से नहीं होगा तो नहीं होगा, बस इतनी सी बात है। तो आप यूं माने कि तीन चार दिन बाद जरूरत है, लेकिन जब आऊं ना मैं क्लास में तो उसके बाद आपको फिर कुछ दे के जाऊंगा और आपकी क्लास जो है आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगी और आपको आनंद भी आएगा।
बस आपसे इतना ही कहना है कि मैं जब नहीं आता हूं तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा जो कौन, पटवारी की ग्राम सेवक वगैरह तैयारी कर रहे हैं, अपने जो भी जो पीछे जनरेशन आ रही है वहां तक, जिस स्कूल में अगर आप हो तो वहां बच्चों तक, बारहवीं के बच्चों तक जरूर पहुंचाएं कि हिंदी व्याकरण जो है सर पढ़ा रहे हैं। बस इतना सा आप जरूर करें, सहयोग करें। मैं आपको और सिखाता हूं, चलिए एक प्रैक्टिस और करवाता हूं। अब वही वाक्य लेते हैं पहले। मेले में खिलौने देखकर बच्चों का जी ललचाता है। अब मैंने अगर जो नियम बता रखा है उस नियम के अकॉर्डिंग करोगे तब तो सही होगा, वरना गड़बड़ होगी। दूसरा, दूसरा कोई वाक्य दिमाग में, कोई बढ़िया सा वाक्य दिमाग में आए ना, हाँ अभी दूसरा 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 एक जंगल वाला वाक्य और है, ऐंठना लजाना वगैरह है, ठीक है। जंगल में लकड़ी काटी जा रही है। तीसरा वाक्य लिखो, तीसरा वाक्य लिखो, सकर्मक, हम्म, हाँ, कुएं में रस्सी ऐंठती है, कुएं में रस्सी ऐंठती है, ठीक है। और कठिन वाक्य हो ना, जैसे ये मेले वाला है, जैसे वो उसका है, ऐसे वाक्य हमेशा निश्चित रूप से हमें सच्चा लाभ देते हैं। यूं मान लो आप, कुएं में रस्सी ऐंठती है, नौकर रस्सी ऐंठ रहा है, ठीक है। पांचवा वाक्य लिखता हूं, मैंने दो दिन पहले यह कहा था। छठा लिखता हूं, फोन बीच में किसका आ रहा है, हम्म, बालक शाम को खेलते हैं, सड़क पर कुत्ते भौंक रहे हैं। ये कुछ वाक्य मैंने लिखे। अब ये अगर आप स्टेप एकदम सही कर देते हो ना तो बहुत इजी हो जाता है काम। तो अब तक तो आपने देख लिया होगा, मेले में खिलौने देखकर बच्चों का जी ललचाता है। अब जिसने यूँ कहा कि भाई मेले में खिलौने को, खिलौनों को देखकर को आ रहा है, ये वो लोग हैं जो कितना भी कह लो लेकिन नियम फॉलो नहीं करेंगे। चाहे रेड लाइट जला दो, चाहे कुछ भी कर लो, ये ट्रैफिक नियम तोड़ेंगे ही तोड़ेंगे, ठीक है। हेलमेट नहीं पहनेंगे, भले ही सौ रुपए की पर्ची कट जाए। ये वही लोग। आपको सबसे पहले बोल रखा है क्रिया क्या है, बोला ललचाना। हाँ बिल्कुल है। और ललचाने का काम कौन कर रहा है, बोला जी। कौन ललचा रहा है, बोला जी। अब जिसने बोला क्या ललचाता है, जी ललचाता है। अरे नहीं रे, ललचाने का काम कौन कर रहा है, जी। यानी मेरा मन उदास हो रहा है, मेरा मन उदास हो रहा है। तो उदास हो रहा है, उदास होने का काम कौन कर रहा है, बोला मन उदास हो रहा है। समझ रहे हो? तो यहाँ पे कर्ता यानी क्रिया को करने वाला जी है, जी ललचा रहा है। तो जी क्या ललचाता है, उत्तर नहीं आएगा, इसमें अकर्मक क्रिया होगी। और जो मतलब आप लोग ये वाक्य, इतना बड़ा वाक्य देखकर जो घबराते हो ना, ये ही मूर्खता है। एग्जामिनर आपके इसी कमजोरी का फायदा उठाता है। आपको ये देखना है कि आपको यही देखना है कि भाई सीधी सी बात है, क्रिया क्या ये रही और क्रिया करने वाला कौन है और बीच में क्या लगा दो, बात खत्म। इसके अलावा आपको नहीं देखना वाक्य। महाराणा प्रताप ने हल्दी घाटी के मैदान में बड़ी वीरता के साथ अनेक लड़ाइयाँ लड़ी। इतने बड़े वाक्य से हमें क्या करना, क्रिया क्या, बोला लड़ी। लड़ने का काम किसने किया, बोला महाराणा प्रताप ने। बोला महाराणा प्रताप ने क्या लड़ी, बोला लड़ाइयाँ। ये लो साहब उत्तर आ गया सकर्मक क्रिया। हमें बड़ी वीरता के साथ हल्दी घाटी के मैदान में तलवारें बज रही थी, है ना, हमें उससे मतलब ही नहीं है, हमें तो क्रिया से मतलब। जंगल में लकड़ी काटी जा रही है, अब इसमें सकर्मक क्रिया है। सर सकर्मक कैसे है, अभी तो आपने ये पिछले में तो बताया था कि ये अकर्मक है, इसमें था लकड़ी कट रही है और इसमें है काटी जा रही है। क्रिया क्या है, काटी जा रही है, और काटने का काम कौन कर रहा है, मौजूद ही नहीं है। तो सर जंगल में, जंगल तो स्थान है, है ना, जंगल में तो, जंगल तो स्थान है, काटने का काम कौन कर रहा है जंगल में? भाई लकड़ी की, देखो लकड़ी की कटाई हो रही है, लकड़ी कट रही है, वो तो अपने आप हो रहा है काम, कट रही है, तो सर अपने आप को कटती थोड़ी है। जंगल में लकड़ी कट रही है, हमें वैसे नहीं जाना, ज्यादा गहराई में नहीं जाना, लकड़ी कट रही है, बात खत्म। कटने का काम कौन कर रही है, लकड़ी। समझ रहे बात?
और लकड़ी काटी जा रही है, मतलब कोई काट रहा है लंगर, लकड़ी, वहाँ से आवाज आ रही है कुल्हाड़ी की, है ना, तो यहाँ पे हमें तो मतलब है काटी जा रही है, काटने का काम कौन कर रहा है? बोला मौजूद ही नहीं है, सीधा क्या लगा दो, क्या काटी जा रही है, उत्तर आ जाएगा लकड़ी। अब को लगा के चेक करो, लकड़ी को काटा जा रहा है, अरे वाह सेट बैठ गया, मतलब प्रश्न ही सही था, सेट तो बैठेगा ही, ठीक है। कुएँ में रस्सी ऐंठती है, क्रिया क्या है? ऐंठती है, और ऐंठने का काम कौन कर रहा है? बोला रस्सी। तो सर ये तो मैं है ना, कुएँ में क्या ऐंठती है, ऐसे प्रश्न बनना चाहिए ना, क्यों बनना चाहिए? अभी तो समझा के आया था, ये मैं अधिकरण कारक है, ये थोड़ी आता है, यहाँ तो क्रिया को करने वाला आता है। तो ऐंठने का काम रस्सी कर रही है, रस्सी क्या ऐंठ ऐंठती है, उत्तर नहीं आया, अकर्मक क्रिया है। कौन सी क्रिया है? अकर्मक क्रिया। नौकर रस्सी ऐंठ रहा है, अब की बार ऐंठने का काम कौन कर रहा है? नौकर। नौकर क्या ऐंठ रहा है? रस्सी, तो ये सकर्मक क्रिया। सर मतलब एक ही क्रिया अकर्मक भी है सकर्मक भी है, बिल्कुल होती है। अगले पेज पर देखना आप लोग। मैंने दो दिन पहले यह कहा था, यह बड़ा अच्छा वाक्य है, लेकिन जो नियम नहीं छोड़ेगा उसका चालान नहीं कटेगा। क्रिया क्या है? कहा था। कहने का काम किसने किया? मैंने। मैंने क्या कहा था? यह। मैंने क्या कहा था? यह। सर यह, यह के साथ को लगाओ तो मैंने यह को कहा था। सर यह सेट ही नहीं बैठा। अच्छा आप जानते हैं कि जब भी सर्वनाम के साथ विभक्ति लगती है, हम सर्वनाम पढ़ के आए हैं, तो रूप चेंज होता है, यानी मैंने इसको, समझ गए बात, यह के जगह ये मैं इस, और यह के साथ को सेट बैठता है, बिल्कुल सौ परसेंट सेट बैठता है। तो इसका मतलब मैंने दो दिन पहले कहा था, क्या कहा था? यह, यानी इसको कहा था। इसमें क्रिया कौन सी होगी? सकर्मक। बालक शाम को खेलते हैं, क्रिया क्या खेलते हैं? खेलने का काम कौन कर रहे हैं? बालक। बालक क्या खेलते हैं? उत्तर नहीं आया, अकर्मक क्रिया। सर वो खेल रहे हैं तो वो फुटबॉल फुटबॉल कुछ तो खेल ही रहे हैं सर, अभी इसमें सकर्मक कौन? देखो खेलना, पढ़ना, खाना पीना, ये सकर्मक क्रियाएँ होती है मूल रूप से, लेकिन हमें मूल रूप पे नहीं जाना है। वाक्य में कर्म मौजूद है क्या? बोला नहीं मौजूद है, बात खत्म। वाक्य में कर्म मौजूद नहीं है, चाहे खेलना है, ये अकर्मक क्रिया हो। और मैं आपको बताऊँगा क्रिया एक टॉपिक ऐसा है जो ऑप्शन पर भी डिपेंड करता है। किस पर डिपेंड करता है? ऑप्शन पर। सड़क पर कुत्ते भौंक रहे हैं, क्रिया क्या है? भौंक रहे हैं। भौंकने का काम कुत्ते कर रहे हैं, कुत्ते क्या भौंक रहे हैं? उत्तर नहीं आया, अकर्मक होगी। अब किसी ने बना लिया सड़क पर क्या भौंकते हैं, उत्तर आ गया कुत्ते। सड़क पर कुत्ते को लगा के चेक करो, कुत्तों को भौंक रहे हैं, सेट नहीं बैठा ना। प्रश्न गलत बनाओगे तो नहीं बैठेगा। अब मेरा नियम जिसने सही अपना लिया उसकी क्रिया गलत होगी नहीं, और बाकी जिसके समझ नहीं है वो दोबारा देखना, जब तक नियम नहीं अपनाओगे समझ नहीं आएगी। आइए ध्यातव्य, अकर्मक और सकर्मक की पहचान के लिए क्या लगाकर इतना सरल तरीके से नोट्स, ये मेरे नोट्स हैं जो आपको मैंने अवेलेबल करवा रखे हैं, सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड, वो जो संपूर्ण हिंदी व्याकरण संपूर्ण वाला जो कोर्स है इसमें पूरा first grade second grade REET SI वगैरह सब मिलेगा, उसमें नोट्स उपलब्ध करवा रखे हैं। नोट्स में भी इस तरह से लिख रखा था कि किसी स्टूडेंट को है ना मतलब जरूरत ही नहीं पड़े, नोट्स से समझ जाए। ये मैंने नोट्स खुद ने बनाए हैं कि अकर्मक और सकर्मक की पहचान के लिए क्या लगाकर प्रश्न करें, अगर उत्तर प्राप्त हो तो सकर्मक क्रिया और उत्तर नहीं मिले तो क्या हो जाएगी अकर्मक। अब प्रश्न करने का नियम क्या है वो देख लीजिए आप लोग। वो नियम यह कि क्रिया के ठीक पहले क्या लगा दो, क्रिया के ठीक पहले क्या लगा दो, क्या। तो इतनी देर से हम क्या कर रहे थे, क्रिया के ठीक पहले ही तो क्या लगा रहे थे, देखो काटी जा रही है, क्या काटी जा रही है, ऐंठती है, क्या ऐंठती है, ऐंठ रहा है, क्या ऐंठ रहा है, कहा था, क्या कहा था, खेलते हैं, क्या खेलते हैं, भौंक रहे हैं, क्या भौंक रहे हैं। तो क्रिया के ठीक पहले हम क्या लगाते हैं, क्या लगाते हैं, क्या लगाते हैं, क्या। जैसे एक वाक्य है, राधा ने फल रखे, तो इस वाक्य में क्रिया क्या है, रखे, तो यहां क्रिया रखे, इससे ठीक पहले क्या लगा दो तो प्रश्न क्या बनेगा, क्या रखे, तो उत्तर क्या आएगा, फल। कौन सी क्रिया, सकर्मक। अब मुझे बताओ इससे सरल आपको अकर्मक सकर्मक कैसे समझाई जा सकती है, इतना इजी तरीके से। अब आपको पास जो भी किताब है, जो भी नोट्स हैं, उनमें से वाक्य देखो, मेरा नियम अपना लो, बस मैं इतना ही कह रहा हूं। सबसे पहले क्रिया ढूंढो, क्रिया को करने वाला ढूंढो, बीच में क्या लगा दो। अगर क्रिया को करने वाला नहीं है तो सीधा ही क्या लगा दो और क्रिया है ही पीछे, तो प्रश्न बनेगा, उत्तर आ गया तो सकर्मक, उत्तर नहीं आया तो अकर्मक। जो उत्तर आए उसके साथ को लगा के चेक कर लेना। अगर सेट बैठ जाए इसका मतलब आपका प्रश्न भी सही था, सेट नहीं बैठे इसका मतलब आपका प्रश्न भी गलत था। तो थोड़ा सा समझोगे, कल की क्लास और होगी तो उस क्लास के अंदर हम बहुत बढ़िया एक प्रैक्टिस और करेंगे, थोड़े कठिन वाक्य लेकर आऊंगा मैं आपके लिए, और फिर देखते हैं दूसरी क्लास में कुछ नया सीखेंगे। तो बहुत दिनों बाद आज क्लास हुई, विक्रम सिंह गुजर ने मैसेज किया था, सर अब तो आ जाओ, प्लेटफॉर्म सूना सूना लगता है। आपके इस स्नेह और आपके जो सपनेपन के लिए मैं आपको प्रणाम करता हूं और धन्यवाद आप सभी का कि यूट्यूब पर हजारों चैनल दिन में बनते हैं, हजारों बिगड़ते हैं, लेकिन जो स्नेह मुझे पिछले दो ढाई साल में मिला है उसको मैं सैल्यूट करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। क्लास को like, share and subscribe channel जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। कल मिलते हैं, ठीक है।